दोस्तों अगर आप एक बड़ी अमाउंट की लोन लेना चाहते हो तो आज मैं दोस्तों एक बहुत ही बढ़िया साइट बताने वाला हूं जहां पर आप बड़ी अमाउंट की लोन ले सकते हो, वो भी सिर्फ घर बैठे। मैं आज जो कंपनी बताने वाला हूं एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी अप्रूव कंपनी है और यहां पर आप पूरे 15 लाख रुपए तक की लोन घर बैठे ले सकते हो और एक कंपनी का नाम है shriram finance. तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं इस shriram finance एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस बताऊंगा, उसी के साथ इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, डॉक्यूमेंटेशन, किन किन को लोन मिलेगा वो सारा कुछ यहाँ पर आपको डिटेल में बताऊंगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारी हर आने वाले इसी तरह की न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी shriram finance से लोन लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्रोम या गूगल ओपन कर लेना है और वहां पर आपको टाइप करना है shriram finance dot in. तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अदरवाइज दोस्तों मैं इस वेबसाइट की लिंक आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर क्लिक करके भी आप यहां पर आ सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों एक कंपनी एक personal loan प्रोवाइड करती है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम personal loan के बेनिफिट, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डॉक्यूमेंटेशन देख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम लोन अप्लाई करने का प्रोसेस भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोन के बेनिफिट की बात करें तो यहाँ से आप 15 लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो, जिसमें कोलेस्ट्रॉल फीस लोन रहेगी, क्विक डिस्बर्समेंट हो जाता है, फ्लेक्सिबल रिपेमेंट ऑप्शन मिलेगा, कॉम्पिटिटिव इंटरेस्ट रेट रहेगा, 12% से यहाँ पर इंटरेस्ट रेट स्टार्ट होता है, फुली डिजिटल प्रोसेस रहेगा और यहाँ पर एक कंपनी रेगुलर रिमाइंडर देती रहेगी। कोई भी अपडेट, कोई भी नई चीज़ आएगी तो एक कंपनी के द्वारा हमें रिमाइंडर मिलता रहेगा। अब दोस्तों इस कंपनी से आपको बहुत सारी लोन मिलती है, यहाँ पर आप देख सकते हो। इनमें से किसी भी टाइप के लिए अगर आप यहाँ से लोन लेना चाहो तो ले सकते हो। अब नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर ईएमआई कैलकुलेटर आएगा, जिसमें आप अपनी लोन का ईएमआई कैलकुलेट कर सकते हो। जिसमें सबसे पहले यहाँ पर हमारे लोन अमाउंट रहेगी। यहाँ पर हम बीस हज़ार रुपये से लेके पंद्रह लाख रुपए तक की लोन ले सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारी लोन अमाउंट सेलेक्ट करनी होती है। उसके बाद इंटरेस्ट रेट रहेगा, जिसमें यहाँ पर बारह परसेंट से लेके बयालीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाता है। उसके बाद यहाँ पर टेन्योर रहेगा, जिसमें बारह मंथ से लेके साठ मंथ तक का टेन्योर रहेगा। अब यहाँ पर दोस्तों हम अगर बीस हज़ार रुपये की लोन बारह महीने के लिए बारह परसेंट इंटरेस्ट पर लेते हैं तो उसका नीचे यहाँ पर दोस्तों पूरा कैलकुलेट आ जाएगा। हमारे बीस हज़ार रुपये की लोन रहेगी, जिसमें हमें बारह परसेंट इंटरेस्ट पर अगर लोन मिलती है तो तेरह सौ चौबीस रुपया हमें इंटरेस्ट पे करना होगा और सत्रह सौ सतहत्तर रुपया हमें हर मंथ ई एम आई पे करना होगा। तो यहाँ पर हमारा ई एम आई कैलकुलेट आ जाएगा। अब दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर लोन का स्टेप बताया हुआ है। यहाँ पर लोन अप्लाई करना भी बहुत ही ईजी है। यहाँ पर मात्र तीन स्टेप में आप लोन अप्लाई कर सकते हो। पहले स्टेप में यहाँ पर हमें पर्सनल डिटेल देनी है। पर्सनल डिटेल के आधार पर हमारी एलिजिबिलिटी वगैरह चेक होगी और अगर हम एलिजिबल होंगे तो यहाँ पर हमारी लोन अप्रूव हो जाएगी और हमें एक लोन अमाउंट मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर हमें अगले स्टेप में अपनी बैंक डिटेल देनी होगी, जिस बैंक अकाउंट में हम इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं। और लास्ट स्टेप में हमारी लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में पहुंच जाते हैं।
लेकिन यहाँ पर सिर्फ तीन स्टेप बताया है, लेकिन इतना ईजी नहीं है। अभी भी यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन वगैरह अपलोड करने का ऑप्शन आएगा, वहाँ पर आपको डॉक्यूमेंटेशन भी देना होगा। अब आगे हम दोस्तों यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो आपकी उम्र इक्कीस ईयर से लेकर साठ ईयर के बीच होनी चाहिए। सिर्फ इतना ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप चाहे सेलेक्ट पर्सन हो या सेल्फ एम्प्लॉय, दोनों कैटेगरी में लोन ले सकते हो। अब यहाँ पर हम डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो सबसे पहले आइडेंटिटी प्रूफ देना होगा। आइडेंटिटी प्रूफ में आप passport, driving licence, voter ID या पैन कार्ड में से कोई भी एक दे सकते हो। उसके बाद एड्रेस प्रूफ देना होगा, तो एड्रेस प्रूफ में भी आप passport, driving licence, gas bill या गैस बुक अपलोड कर सकते हो। उसके बाद अदर डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर कुछ पूछा जाता है, जिसमें आपको एक पासपोर्ट साइज़ का फोटो अपलोड करना होगा। उसके बाद इनकम प्रूफ पूछा जाएगा, जिसमें आपको लास्ट थ्री मंथ का सैलरी स्लिप अपलोड करना होगा। अगर आप सेल्फ पर्सन हो तो, अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉय हो तो आपको यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा और आईटीआर फाइल भी अपलोड करनी होगी। उसके बाद आपको एक कैंसिल चेक देना होगा और ई नाइच कंप्लीट करना होगा, यानी कि ई मैंडेट करना होगा, जैसे कि हर मंथ की ई एम आई ऑटोमेटिक से आपके बैंक अकाउंट से कट जाए। इतने डॉक्यूमेंट यहाँ पर रहने वाले हैं। तो चले दोस्तों अब यहाँ पर हम जानते हैं कि यहाँ पर लोन अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आएंगे तो यहाँ पर ऊपर ही एक सेक्शन दिखेगा लोन अप्लाई करने का। यहाँ पर बताया गया है कि अप्लाई ऑनलाइन। अब इसमें सबसे पहले यहाँ पर हमारा मोबाइल नंबर एंटर करना है, यहाँ पर हमारा एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करना है, यहाँ पर हमारी लोन अमाउंट एंटर करनी है कि कितनी लोन की हमें ज़रूरत है। उसके बाद सिंपली अप्लाई नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर हमें एंटर करना है और नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई एंड प्रोसीड, तो सिंपली हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारा मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों ऊपर आप देखोगे तो हमें बताया जाएगा कि आपको तीन स्टेप कंप्लीट करने हैं, जिसमें पहले स्टेप में है अभी हम, जिसमें हमें पर्सनल डिटेल देनी है। अब पर्सनल डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है और उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो हमारे यहाँ पर पैन कार्ड के आधार पर सारी डिटेल आ जाएगी। यहाँ पर हमारा फर्स्ट नेम और लास्ट नेम रहेगा, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ रहेगी, यहाँ पर जेंडर रहेगा। अब यहाँ पर हमारा ईमेल आईडी एंटर करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर हमारी लोन इन्फॉर्मेशन रहेगी, जिसमें हमारे यहाँ पर लोन अमाउंट रहेगी, जितनी भी लोन अमाउंट हमने सिलेक्ट की होगी। यहाँ पर हमने पचास हज़ार रुपया सिलेक्ट किया था तो वो यहाँ पर शो कर रहा है। उसके बाद यहाँ पर हमें टेन्योर सिलेक्ट करना है कि हम कितने मंथ के लिए ये लोन को लेना चाहते हैं। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें हमें केवाईसी की डिटेल देनी है। अब केवाईसी की डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा एड्रेस देना होगा, तो हमारे पैन कार्ड के आधार पर हमारा एड्रेस ऑलरेडी यहाँ पर आ जाएगा। इनमें से कुछ डिटेल यहाँ पर फिल नहीं होगी तो यहाँ पर हमें फिल करनी होगी। जैसे कि हमारे केस में यहाँ पर ये एरिया फिल नहीं है तो हमें उसे फिल करना होगा। उसके बाद दोस्तों नीचे आना है और यहाँ पर हमारा रेसिडेंट डिटेल देनी है। अब रेसिडेंट डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है कि हमने यहाँ पर जो ऊपर पैन कार्ड का एड्रेस दिया वो एड्रेस और रेसिडेंट एड्रेस दोनों सेम है, तो अगर सेम है तो यहाँ पर यस करना है, अदरवाइज यहाँ पर नो करके हमें अपना रेसिडेंट एड्रेस देना होगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा रेसिडेंट टाइप सिलेक्ट करना है कि हमारे पास खुद का घर है, हम रेंट में रहते हैं या कंपनी ने प्रोवाइड किया हुआ है। उसके बाद हम अभी जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर कितने सालों से रहते हैं वो यहाँ पर सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा ऑक्यूपेशन सिलेक्ट करना है कि हम सेलिड है या सेल्फ एम्प्लॉय है। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों जैसे हम कंटिन्यू करेंगे तो हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर सबमिट हो जाएगी।
अब यहाँ पर देखोगे तो हमें thank you लिखा हुआ मैसेज आ जाएगा, जिसमें नीचे यहाँ पर बताया गया है कि आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। अब कुछ ही समय के अंदर एक कंपनी के एजुकेटिव आपको कॉल करेंगे और बताएंगे कि आगे आपको क्या क्या स्टेप कंप्लीट करने हैं, आगे आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट देना होगा, कैसा लोन का प्रोसेस कंप्लीट करना है, और ये भी बताएंगे कि आपको ऑफलाइन लोन मिलेगी या ऑनलाइन लोन मिलेगी। ठीक है, वो सारा कुछ प्रोसेस आपको एक कंपनी के एजुकेटिव बता देंगे। तो सिंपल इतना ही यहाँ पर आपको काम करना है। अब यहाँ पर डन पर क्लिक करोगे तो आप होम पेज में फिर से आ जाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप shriram finance से personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब आगे आपको कॉल आएगा। अब कॉल कितने देर में आता है उसका फिक्स टाइम तो नहीं है, लेकिन 12 से 24 घंटे के अंदर आपने यहाँ पर जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिया उस पर एक कॉल आ जाएगा और आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट कर देगा। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोन ले सकते हो। अब दोस्तों जब भी कंपनी का कॉल आपके पास आए तो एक बात का आपको ख्याल रखना है कि वो कंपनी वाले अगर आपसे किसी भी प्रकार के ओटीपी मांगे तो आपको बिल्कुल भी नहीं देना है, क्योंकि यहाँ पर कहीं कहीं बार फेक कॉल भी आ जाते हैं और कंपनी के नाम पे आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। तो एक बात का आपको ख्याल रखना है कि यहाँ पर कंपनी वाले ऐसा बोले कि हम आधार कार्ड के ओटीपी से आपका आधार कार्ड वेरीफाई करेंगे तो आपको बिल्कुल भी ओटीपी नहीं देना है। उसको बता देना है कि मैं मैनुअल ही अपना आधार कार्ड वेरीफाई करवा लूँगा। ठीक है, तो ये बात का आपको ख्याल रखना है। ये कंपनी वाले तो आपसे फ्रॉड नहीं करते, लेकिन इस कंपनी के आड़ में कोई अदर लोग आपसे फ्रॉड कर देंगे, तो ये सावचेती आपको रखनी है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आप इसका लेंडिंग सर्विस प्रोवाइडर भी देख सकते हो। यहाँ पर है क्रेडिट मंत्री फाइनेंस, उसका लेंडिंग प्रोवाइडर है। उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों बहुत सारी कंपनी है जो कि इसका लेंडिंग प्रोवाइडर है। अब दोस्तों नीचे यहाँ पर एक चीज़ मेंशन की हुई है जो दिखाने के लिए मैं दोस्तों यहाँ पर इस पेज पर आपको लाया हूँ। यहाँ पर आप देखोगे तो बताया गया है कि अगर इस एप्लीकेशन में या इस साइट में आपको कोई भी कंप्लेन आती है और यहाँ पर आप कंप्लेन करते हो तो आपकी कंप्लेन अगर 30 दिन के अंदर रिजॉल्व नहीं होती तो आप इस एप्लीकेशन की कंप्लेन आरबीआई में कर सकते हो। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ बताया गया है कि आरबीआई की एक एसएमएस करके साइट है जिसमें आप इसकी कंप्लेन कर सकते हो। यहाँ पर इन्होंने उसकी वेबसाइट भी दी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको कोई भी कंप्लेन है तो आपकी कंप्लेन 30 दिन के अंदर रिजॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप shriram finance से personal loan apply कर सकते हो। अगर आप इसकी वेबसाइट से लोन अप्लाई ना करना चाहो तो इसकी एप्लीकेशन भी अवेलेबल है। यहाँ पर ऊपर आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी एप्लीकेशन अवेलेबल है जिसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पर क्लिक करके आप इसकी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो और वहाँ से भी लोन अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसी धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।